दोस्तों, jio ने हाल ही में जो है अपनी पॉस सर्विस को स्टार्ट कर दिया है, जिसकी मदद से आप जो है किसी भी jio नंबर को रिचार्ज कर सकते हैं और वहां पे साथ ही साथ जो है आपको कमीशन भी अच्छा देखने को मिलेगा। यहां पर जो कमीशन आपको मिलने वाला है वो चार से सवा चार परसेंट तक का आपको जो है मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे रिचार्ज से मतलब नहीं है, आप कितने का भी रिचार्ज करें, किसी का भी रिचार्ज करें, यहाँ पे जब आप अपने वैलेट में मनी को लोड करेंगे वहीं पर आपको जो है पहले ही जो है यहाँ पे कमीशन देखने को मिल जाएगा। वो सारा कुछ जो है प्रोसेस में आपको आगे करके दिखाऊंगा, क्योंकि आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि जो है jio ने अपना जो है एक नया एप्लीकेशन लॉन्च किया, उसके बारे में सर वीडियो बना के दीजिए। तो यहाँ पर जो jio का पॉस एप्लीकेशन है तो यहाँ पे उसके बारे में बात करेंगे और पूरा जो है रजिस्ट्रेशन करने से लेके और जो है रिचार्ज करने तक का, मनी लोड करने तक का वीडियो आपको पूरा दिखाऊंगा। तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहना, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं कि आपको जो है ये कहाँ से इंस्टॉल करना है, कैसे साइन अप करना है, कैसे जो है इसमें बैलेंस को ऐड करना है और कैसे फिर जो है किसी भी नंबर को रिचार्ज करना है। तो सारी जानकारी आपको मिलने वाली है। चलिए फटाफट से जो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
सबसे पहले आपको जाना है अपने प्ले स्टोर पे, यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है Jio Pos Lite. यहाँ पे ध्यान रखना है Jio Pos Lite आपको डालना है, क्योंकि Jio pos केवल डालेंगे तो शायद आपको ये एप्लीकेशन ना मिले। तो यहाँ पे Jio POS Lite आपको दिख रहा है, इस तरीके से आपको डालना है और इस पर आपको क्लिक कर लेना है। ये ऑफिशियल एप्लीकेशन है, इसी को आपको इंस्टॉल करना है। लिंक आपको जो है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से भी इसे आप इंस्टॉल कर सकेंगे। यहाँ पे हम इसे इंस्टॉल करेंगे तो यहाँ पे ये आप देख सकते हैं ऑफिशियल एप्लीकेशन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं Reliance corporate IT park limited, यहाँ पे जो है ये ऑफिशियल एप्लीकेशन है, किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को यूज मत करना। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आप इस एप्लीकेशन को तभी यूज कर पाएंगे जब आप एक jio यूज़र हैं, यानी कि आपके पास jio का सिम कार्ड होना चाहिए, तभी आप जो है इस एप्लीकेशन में लॉगिन कर पाएंगे, Jio pos मेंबर आप बन पाएंगे। अगर आपके पास jio का सिम कार्ड नहीं है तो आप इस एप्लीकेशन को यूज नहीं कर सकते हैं, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। अगर आप jio यूज़र हैं तभी आप इस एप्लीकेशन को यूज करना, अन्यथा आपका ये टाइम वेस्ट हो जाएगा और आप इस एप्लीकेशन को यूज नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे हमारा इंस्टॉल हो गया। चलिए हम जो है इसे ओपन कर लेते हैं। सीधा ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा फर्स्ट टाइम कुछ इस तरीके से ओपन होके आया है, जहाँ पे जो है ये कुछ परमिशंस अलाउ करने के लिए बता रहा है हमें, कॉन्टैक्ट, लोकेशन, मीडिया। तो यहाँ पे नीचे अलाउ ऑल का है तो हम इस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे अलाउ अलाउ करते चले जाना है। इसके बाद जो है यहाँ पे आपको साइन इन साइन अप के लिए बताया जाएगा। तो साइन इन तो अभी आप नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपने अभी अकाउंट क्रिएट ही नहीं किया है, और अगर आपने क्रिएट कर रखा है तो साइन इन पे क्लिक करके आप जो है डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हैं। जिन लोगों ने अकाउंट क्रिएट नहीं किया है तो मैं बता देता हूं कैसे क्रिएट करना है। यहाँ पे नीचे साइन अप का आ रहा है तो साइन अप पे क्लिक कर लेना है। साइन अप पे हम क्लिक करेंगे, इसके बाद जो है यहाँ पे ईमेल आईडी और jio मोबाइल नंबर आपको देना है। तो चलिए हम यहाँ पे फटाफट से दोनों चीज़ें डाल दे रहे हैं।
हमने यहाँ पे ईमेल एड्रेस और जो है jio का मोबाइल नंबर डाल दिया है। ध्यान देना यहाँ पे jio का ही मोबाइल नंबर देना है, किसी दूसरी कंपनी का देंगे तो यहाँ पे नहीं लेगा। इसके बाद जनरेट ओटीपी पे हम नीचे क्लिक कर लेंगे। इस पर क्लिक करेंगे, ओटीपी हमारे पास भेजा जाएगा, जो नंबर हमने डाला है उसी नंबर पर मेरे पास आ चुका है, तो मैं यहाँ पे फिल कर देता हूँ। ओटीपी एंटर करने के बाद वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिर से परमिशन अलाउ करनी है। और इसके बाद जो है यहाँ पे ऑटोमेटिक जो है आपका सिम कार्ड जिस नाम से है ऑटोमेटिक यहाँ पे वो नाम आ जाएगा। इसके बाद जो है अगर आपको नाम करेक्शन करना है तो वो आप नहीं कर सकते हैं। ईमेल आईडी आपने अभी अभी डाली है वो आप करेक्शन कर सकते हैं। अब यहाँ पे नीचे आपको चॉइस और वर्क लोकेशन आ रहा है, सबसे पहले इस पर क्लिक करना है। चेक बॉक्स जो दिख रहे हैं इन पे चेक मत कर देना, इन पे बाद में चेक करना है। यहाँ पे आपको चॉइस और वर्क लोकेशन आ रहा है, इस पर हम क्लिक करते हैं तो आपका लोकेशन यहाँ पे ऑटोमेटिक ले लेगा। केवल आपको यहाँ पे एक चेक बॉक्स दिखेगा नीचे अलाउ का, तो इस पर क्लिक कर देना है और डन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे डन पे आप क्लिक करेंगे तो देखिए लोकेशन का जो पिन कोड है वो ऑटोमेटिक आ गया है। अब इसके बाद जो है ये बॉक्स आपको चेक कर देना है, दोनों बॉक्सों को चेक कर लीजिए। इसके बाद जो है कंटिन्यू पे क्लिक कर लीजिए। याद रखना है यहाँ पे पहले आपको लोकेशन सेलेक्ट करना है, नहीं तो ये आगे नहीं बढ़ने देगा। तो देखिए यहाँ पे जो है हमारा साइन अप जो है प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे नीचे डन पे क्लिक कर लेंगे। इसके बाद जो है यहाँ पे अब हमको साइन अप पे नहीं जाना है, अब जाना है साइन इन पे। तो साइन इन पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना jio का जो मोबाइल नंबर था हमारा वो हम दोबारा से एंटर कर देंगे। इसके बाद जो है जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे और इसके बाद जो है एक ओटीपी आएगा, ओटीपी हमें फिल कर देना है। यहाँ पर जो है वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे और इसके बाद जो है एक एम पिन बनाने के लिए बताया जा रहा है जो आपको 4 डिजिट का बनाना है। यहाँ पे जब भी आप लॉगिन करेंगे तो केवल वो एम पिन डाल के आप लॉगिन कर सकेंगे। एम पिन बनाना आप सभी को आता होगा। यहाँ पे कोई भी 4 अंकों का एम पिन बना लीजिए, जैसे आप अपने एटीएम डेबिट कार्ड वगैरह का बनाते हैं सेम उसी तरीके से। और उसके बाद जो है यहाँ पे सेटअप पे क्लिक कर लेंगे। सेटअप पे क्लिक करेंगे और उसके बाद जो है आप अपनी आईडी में जो है लॉगिन कर जाएंगे। यहाँ पर देखिए Jio POS Lite application आप लॉगिन कर चुके हैं और यहाँ पे आपका डैशबोर्ड आपके सामने आ चुका है। सबसे पहले यहाँ पे रिचार्ज का है, माई अर्निंग का है, लोड मनी का है, पासबुक का है। यहाँ पे ये सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। बात करें साइड के मेन्यू की तो यहाँ पे 3 लाइन दिया हुआ है लेफ्ट कॉर्नर पे, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आपको load money, recharge, change M PIN, forget M PIN, my customer, my earning, log out वगैरह के ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पे जो है आपको अपने मोबाइल नंबर के नीचे P R M I D भी दिख रही होगी, तो ये आपकी P R M I D है। वैसे इसका कोई खास यूज नहीं है। यहाँ पे अब क्या करना है, यहाँ पे देखिए अगर आप अभी किसी का रिचार्ज करना चाहेंगे तो आप नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे हम रिचार्ज पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए एक एरर आ जाएगा, agent does not have sufficient balance, यानी कि आपके पास अभी बैलेंस नहीं है कोई भी रिचार्ज करने के लिए। यहाँ पे हम बैक आते हैं तो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले आपको लोड मनी पे क्लिक करना है। लोड मनी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको 500, 1000, 2000 के ऑप्शन मिल जाएंगे। लेकिन याद रहे यहाँ पे फर्स्ट टाइम आप अपने अकाउंट में जो भी मनी ऐड करेंगे वो मिनिमम एक हज़ार रुपये की होनी चाहिए, क्योंकि एक हज़ार से कम का यहाँ पे पहला लोड मनी नहीं होता है। उसके बाद आप सौ, दो सौ, पाँच सौ का कर सकते हैं, लेकिन फर्स्ट लोडिंग जो करेंगे वो मिनिमम एक हज़ार रुपये की होनी चाहिए। अब एक हज़ार रुपये की जो मनी है वो तो हम लोड कर लेंगे। बात रह गई अर्निंग की। आप सोच रहे होंगे कि अर्निंग का हमने स्टार्टिंग में ही बताया था आपको, अर्निंग का अभी तक आपको कोई टॉपिक यहाँ पे नहीं बताया है कि अर्निंग हमें कहाँ से होगी, तो वो ऑप्शन अब आ गया है। यहाँ पे अर्निंग कैसे होगी वो भी मैं बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए, मान के चलिए मैं एक हज़ार रुपये यहाँ पे अपने वैलेट में ऐड कर रहा हूँ। एक हज़ार रुपये ऐड करने के साथ में यहाँ पे नीचे देखिए, ऊपर मैंने एक हज़ार डाला और नीचे है यू will get एक हज़ार इकतालीस रुपये छियासठ पैसे। यानी यहाँ पे जो है इकतालीस रुपये छियासठ पैसे हमें जो है एक्स्ट्रा दे रहा है jio अपनी तरफ से कमीशन के रूप में। ये हमारा कमीशन होगा जो हमें जो है रिचार्ज करने से पहले ही मिल जाता है, यानी कि हम वैलेट में मनी को लोड कर रहे हैं उसी समय हमें jio दे देता है। इसके बाद जो है हम ऐड करने के बाद किसी भी नंबर को रिचार्ज कर सकते हैं। यहाँ पे लोड करने के लिए आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। इसी तरीके से आप यहाँ पे एक हज़ार के अलावा भी जितना भी लोड करेंगे, दो हज़ार, पाँच हज़ार, सब पे आपको इसी हिसाब से कमीशन दिखेगा। देखिए दो हज़ार किया तो दो हज़ार तिरासी रुपये यहाँ पे दिखा रहा है हमें मिलेगा। पाँच हज़ार करते हैं तो यहाँ पे देखिए पाँच हज़ार दो सौ आठ रुपये दिखा रहा है। तो चलिए हम एक हज़ार रुपये यहाँ पे आपको फटाफट से ऐड करके दिखा दे रहे हैं, जिसमें हमें जो है एक हज़ार इकतालीस रुपये छियासठ पैसे मिलने वाला है। यहाँ पे हम प्रोसीड पे क्लिक करेंगे और प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लोड मनी के यानी कि पेमेंट गेटवे के ऑप्शन आ जाएंगे, जहाँ पे यूपीआई आईडी वगैरह, नेट बैंकिंग वगैरह, क्रेडिट कार्ड वगैरह सब कुछ ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको दिख रहे हैं। हम यहाँ पे ईजी ऑप्शन ले लेते हैं, पे यूजिंग यूपीआई को इस पर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे पे नाउ पे क्लिक कर लेंगे। पे नाउ पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है थोड़ा सा प्रोसेसिंग में गया और इसके बाद जो है यहाँ पे आपसे वर्चुअल पेमेंट एड्रेस पूछ रहा है, यानी कि यूपीआई आईडी पूछ रहा है कि आप किस यूपीआई आईडी से पेमेंट यहाँ पे करने वाले हैं। हम उस यूपीआई आईडी को यहाँ पे एंटर कर दे रहे हैं। तो हम यहाँ पे अपने एसबीआई की यूपीआई आईडी को यूज करने वाले हैं, हमने वो एंटर कर दी है। और एंटर करने के बाद जो है यहाँ पे मेक पेमेंट आ रहा है नीचे, इस पर हम क्लिक कर लेंगे। इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास नोटिफिकेशन चला जाएगा। रिक्वेस्ट को जो है एक्सेप्ट कर लेना है तो ये पेमेंट हमारा सक्सेस हो जाएगा। हम वहाँ से कर रहे हैं और इधर हमारा देखिए अभी प्रोसेसिंग में चल रहा है। उधर से पेमेंट हमारा सक्सेसफुली हो चुका है और इधर प्रोसेसिंग चल रही है। आप देख सकते हैं अभी अभी जस्ट हमने पेमेंट किया है और यहाँ पे प्रोसेसिंग अभी आगे बढ़ जाएगी। और यहाँ पे देखिए प्रोसेसिंग आगे बढ़ने के बाद थैंक यू का मैसेज आ चुका है, जो हमने बैलेंस वहाँ से पेड कर दिया है। अब मेरे अकाउंट में जो है ये एक हज़ार और प्लस कमीशन इसका जो है ऐड हो चुका होगा। यहाँ पे हम डन पे क्लिक करेंगे और डन पे क्लिक करते ही यहाँ पे देखिए जो बैलेंस जीरो था हमारा एक हज़ार इकतालीस रुपये छियासठ पैसे हो चुका है, जैसा कि हमने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था। यहाँ पे जो है अब आप रिचार्ज करने के लिए रेडी हैं बिल्कुल। यहाँ पे रिचार्ज पे क्लिक कीजिए और कोई भी नंबर अपना, अपनी फैमिली में किसी रिलेटिव का, फ्रेंड का, कोई भी jio का नंबर यहाँ पे रिचार्ज कर सकते हैं। उसका यहाँ पे नंबर एंटर करेंगे और नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे और सबमिट पे क्लिक करने के बाद जो है आपको पैक दिखेंगे। यहाँ पे आप जो पैक चाहते हैं वो पैक यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए।
लेकिन जितना अमाउंट आपके वैलेट में है उतने अमाउंट तक का ही पैक आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पे जो है मैंने एग्जांपल के लिए दो सौ इक्यावन रुपये का पैक ले लिया है। यहाँ पे जो है दो सौ इक्यावन के आगे हमने सेलेक्ट कर लिया है। इस पैक में हमें क्या मिलेगा, तो यहाँ पे जो आई बटन बना है इस पर क्लिक करेंगे तो इस पैक से रिलेटेड डिस्क्रिप्शन जो भी है यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। यहाँ पे दो जीबी डाटा हमें इक्यावन दिन के लिए डेली मिल रहा है, लेकिन कॉलिंग नहीं मिल रही है। कॉलिंग के लिए हमें अलग से रिचार्ज करना पड़ेगा। कोई दिक्कत नहीं, हम ये पैक ही यूज करने वाले हैं क्योंकि यहाँ पे जो है ये वर्क फ्रॉम होम जो नया पैक आया है वो है। इसके बाद जो नीचे यहाँ पे बाय का दिया हुआ है तो इस पे बाय पे हम क्लिक करेंगे। बाय पे क्लिक करने के बाद जो है आपको अपना एम पिन डालना है और एम पिन डालते ही ये आपका जो रिचार्ज है वो सक्सेसफुली हो जाएगा। चलिए हम डाले दे रहे हैं आपको दिखाने के लिए। हमने यहाँ पे अपना एम पिन एंटर कर दिया। इसके बाद जो प्रोसीड पे हम क्लिक कर लेंगे। प्रोसीड पे क्लिक करेंगे और ये प्रोसेसिंग होने के बाद आपको दिख रहा है मैसेज भी आ गया है, कंफर्मेशन का पेज भी आ चुका है। ये हमारा रिचार्ज सक्सेसफुली हो चुका है। यहाँ पे हम डन पे क्लिक कर दे रहे हैं। डन पे क्लिक करने के बाद आप देखिए सात सौ नब्बे रुपये छियासठ पैसे हमारे में बचा हुआ है। और यहाँ पे हमने जो रिचार्ज वगैरह किया है ये सब कुछ हिस्ट्री देखने के लिए यहाँ पे पासबुक पे क्लिक करेंगे। एक बारी पासबुक पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आपको दिखा देगा कि आपने कितना बैलेंस ऐड किया है, कितने कितने के रिचार्ज किए हैं, सब कुछ यहाँ पे दिखाएगा। कैटेगरी वाइज देखना चाहें तो लोड मनी पे क्लिक करेंगे तो आपने जो भी लोड किया है मनी को वो दिखाएगा। रिचार्ज पे करेंगे तो जितने भी रिचार्ज किए हैं वो दिखाएगा। इस तरीके से यहाँ से आप हिस्ट्री भी देख सकते हैं। ऊपर माई अर्निंग का है, माई अर्निंग पे एक बार क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपने जो भी अर्निंग की है वो आपको दिखाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं लोड मनी किया था जिसपे इकतालीस रुपये छियासठ पैसे हमें मिला था। तो यहाँ पे जो है इस तरीके से आप ये सारी डिटेल अपनी देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो है कहने का मतलब ये है, यहाँ पे किसी भी रिटेलर वगैरह से रिचार्ज ना करा के आप खुद से रिचार्ज कर सकते हैं और किसी का भी रिचार्ज कर सकते हैं और यहाँ पे जो है अच्छा खासा कमीशन कमा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे इस बात का ध्यान रखना है, यहाँ पे केवल आप jio यूजर का ही रिचार्ज कर सकते हैं, अदर किसी ऑपरेटर का आप जो है रिचार्ज नहीं कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप जो है इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं और यहाँ पे अच्छा खासा कमीशन जो है ले सकते हैं। किसी भी रिटेलर को वो कमीशन ना दे के आप खुद रिचार्ज करेंगे तो वो कमीशन आपको ही यहाँ पे jio ने देना स्टार्ट कर दिया है।
तो यहाँ पे इस एप्लीकेशन के बारे में हमने आपको पूरी जानकारी दे दी है, स्टेप बाय स्टेप आपको समझाया। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो जाहिर सी बात है आप कहीं भी गलती नहीं करेंगे और आराम से जो है इस एप्लीकेशन में साइन अप करने के बाद जो है मनी भी लोड कर पाएंगे और जो है यहाँ पे रिचार्ज भी कर पाएंगे। और कमीशन तो मैंने आपको दिखाई दिया है, जब मनी लोड की थी तो वहाँ पे जो तुरंत हमें मिल गया था। इसके बाद आप जो है किसी का भी नंबर जो है रिचार्ज कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो है इस बात का विशेष ध्यान रखना क्योंकि अभी जो केवल है यहाँ पे jio का ही नंबर आप रिचार्ज कर सकेंगे और jio यूजर है तभी आप इसमें अकाउंट बना सकते हैं। अगर आप jio यूजर नहीं है तो आप अकाउंट भी नहीं बना पाएंगे और jio के अलावा दूसरे ऑपरेटर का रिचार्ज नहीं कर पाएंगे। हाँ, अगर इन फ्यूचर अगर कोई अपडेट आता है तो मैं आपको उस पर वीडियो ज़रूर बना के दूंगा। तो फिलहाल दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो की जानकारी सही लगी हो, पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना, वीडियो को ना पसंद आई हो तो डिसलाइक भी कर देना। और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है या हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो आप जो है वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में एक बेल आइकॉन आएगा उसे भी प्रेस कर देना, जिससे कि हमारे अगले आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।